हाई फ्रेंड्स कैसर आप सभी मैं आपका दोफ्त आशू आप सभी को नमस्कार सश्यकार आदाफ उम्मिद है कि आप सभी अच्छ होंगे तो आज हम बात करने वाले हैं सिग्नेचर ग्लोबल सेक्टर 93 की फ्लोर की तो आज की जो हमारे टॉपिक रहने वाले हैं सिग्नेचर ग्लोबल लेके आया है लक्षरी हाई प्रीमियम लो राइस फ्लोर और इनके पास है कुछ कमर्शियल शॉप्स जो की आज हम उसके वारे में बात करेंगे इन्होंने कंस् उसके बाद बारिश होने के बाबजूद भी कितना रश है हो भी मैं आप लोग को इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूं तो बेसिकली आगर आप लोग 2BH की प्लोर आप लोग कर मिलना है जो की बैंग ओन 84 मिटर वाइड रोड पर प्रोजेक्ट है लोकेशन बहुत प्र आपके स्राउंडिंग में रहने वाली है तो आप लोग को चाहोंगा यह मरे और द PROF कर चुकी है कि उसके बाद आप प्रपर तरीके से काम स्टार्ट हो चुका है जैसे कि मैं आप लोग को दिखाना चाहूंगा प्रपर तरीके से काम स्टार्ट हो चुका है अब हम जानते हैं लियाउट के दुरूफ के हमारा कहां पे रहने वाला है कमर्शिल और कहां पे रहने वाल है हमारे फ्लोर तो जैसे कि आप लोग देख पार होंगा यह आपका 84-meter wide road है 84-meter wide road के सामने ही आपका basically यह commercial हमारे रहने वाले है commercial के just back chart में हमारे floor रहने वाले है इसके पड़ोसी एक road निकलेगा जो कि आपका 24-meter road proposed है और यह वाला road आपका 84-meter road आपका operational है आज की rate में जो कि आप आजा सकते हैं उसके बाद यह road आपकी proportion है यह भी road आपकी जन्धी operational होने वाले है तो layout आपका काफी अच्छा है project आपका काफी अच्छा है basically 17-acre का यह project है जिसमें कि लगवग हमारे पास 1000 apartment है एक 1000 apartment का मतलब हर घर में आपके चार लोग भी रहते हैं तो लगवग आप मानके चलिए 4000 परसन आपके यहां रहने वाले जो कि हमारे इस commercial के लिए काफी है second floor पर हमारे प्री लिएस्ट है जो की अच्छा रिंडल इंकम आप लोग कमा सकते हो उसको आदम देखते हैं एक बार जो 24 मीटर रोड है सामने आपका 24 मीटर रोड है और यह जो आप देख पार नहां पर हमारी गाड़ी सावी पार्क सो रखी है यहां पर हमारा बनने वाला कमर्शल फिर मैं आप लोग से बताऊंगा बारिश होने के बावजूद भी इतना अच्छा पॉट्पॉल हमारे पास रोड पे गाड़ी खड़ी है पार्किंग हमारे सारी फोल हो चुकी है तो आप लोग बिल्कुल भी लेट ना करें आज ही अ पॉल बहु तो आप लोग बारी आप लगी है